क्यों फ्लॉफ हो रही है पवन सिंग की फिल्म सेर सिंग आखिर किस कारण से दर्सक इस फिल्म को देखने नहीं जा रहे जी हाँ इन सवालों के जवाब हम आपको देने वाले हैं लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो देखने के बाद इसे सेर जरूर करें तो पवन सिंग के इस फिल्म सेर सिंग को लेकर लोग बहुत एक्साइटेड थे फिल्म में आमरपाली और पवन की जोड़ी है फिल्म पे बहुत खर्चा भी किया गया और तो और फिल्म की पूरी सूटिंग राजस्थान मे की गई तो आखिर ऐसा क्या हुआ कि इतना सब होने के बावजूद फिल्म लोगों के दिलों में नहीं उतर पाई तो इसके पीछे तीन बड़ी वज़े हैं पहली वज़े तो यह है कि फिल्म की रिलीज डेट को बार बार कैंसल किया गया जिस वज़ा से दर्सकों को बहु के स्टार कास्ट को फिल्म की प्रमोशन बिल्कुल भी नहीं हुई है ना ही पवन सिंग ने प्रमोशन किया और ना ही आमरपाली दूबे ने फिल्म रिलीज होने के बाद भी दर्सकों को कोई भी मैसेज नहीं दिया गया स्टार कास्ट की तरफ से और तो और पूरी टीम सि सही लेकिन फिल्म कई सिनेमा घरों से उतर चुकी है और तीसरी वज़ा कही ना कहीं दर्सक पाउन और अमरपाली के जोड़ी को पसंद नहीं कर रहे इससे पहले पाउन और अमरपाली की जोड़ी हमें एक गाने में देखने को मिली थी सत्या फिल्म में रात दिया बुता के गाने में दोनों की जोड़ी हमें देखने को मिली थी और गाना बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ था लेकिन अब जब फाइनली इनकी जोड़ी आई तब दर्सकों ने अपना प्यार नहीं दिया हाला कि पाउन सिंग ने अपने इस फिल्म को अपनी एक्टिंग अप पित होगी सेर सिंग लेकिन हुआ एकदम उसका उल्टार फिल्म पिट गई वल आपको क्या लगता है क्यों ये फिल्म फ्लॉफ होई हमें कमेंट कर अपने कारण जरूर बताएं